Welcome to my channel SK knowledge class. दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा प्रतिस्थापन विधि से हल करने। ठीक, वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा कर ऑल कर लीजिए। दोस्तों क्वेश्चन है, प्रतिस्थापन विधि से निम्न समीकरण को हल करें। समीकरण है three x minus five y बराबर बीस, दूसरा है एक्स प्लस टू वाई बराबर थ्री। हम क्या करेंगे, इसको मान लेंगे समीकरण एक, ठीक, उसके बाद इसको मान लेंगे समीकरण दो। ठीक, पहले चलेंगे समीकरण एक से, समीकरण एक से, ठीक, क्या लिखेंगे, थ्री एक्स माइनस पाँच वाई बराबर बीस। ठीक, तो थ्री एक्स बराबर क्या हो जाएगा बीस, ये माइनस है तो प्लस पाँच वाई, एक्स का मान निकाल लेना है हमको। ठीक, तो एक्स बराबर क्या हो जाएगा बीस प्लस पाँच वाई गुना में तीन है तो भागा में तीन आ गया। ठीक, अब इस x का मान समीकरण दो में बैठाएंगे, लिखेंगे x का मान समीकरण दो में रखने पर, दो में इसलिए रख रहे हैं कि समीकरण एक को तो हम हल किए हैं ना। ठीक, अगर आप समीकरण दो को हल कीजिएगा तो एक में रखिएगा। ठीक, तो हम तो एक को हल किए तो इसलिए दो में रख रहे हैं। ठीक, समीकरण दो क्या है, एक्स प्लस टू वाई बराबर थ्री, एक्स, एक्स की जगह क्या आया है बीस प्लस पाँच वाई बटे तीन प्लस में ई दो वाई बराबर तीन। अब क्या करेंगे, तीन लघुत्तम आ जाएगा। ठीक, तो ये हो जाएगा बीस प्लस पाँच वाई प्लस तीन दूनी छः वाई बराबर तीन, यहाँ भिन्न का जोड़ हो गया। ठीक, तो ये हो गया बीस प्लस छः पाँच ग्यारह वाई बटे तीन बराबर तीन। अब देखिए बीस प्लस ग्यारह वाई बराबर ये भागा में है तो गुना में हो जाएगा तीन तिया नौ, ग्यारह वाई बराबर क्या हो जाएगा नौ प्लस है तो माइनस बीस, यानी कि वाई बराबर क्या हो जाएगा ग्यारह वाई बराबर क्या हो जाएगा माइनस ग्यारह, ग्यारह ग्यारह कट गया, यानी कि वाई बराबर यहाँ माइनस वन। ठीक, अब लिखेंगे अतः y का मान यहाँ बैठाएंगे, हमको x बराबर जो निकला है बीस प्लस पाँच वाई बटे तीन, बीस प्लस पाँच वाई बटे तीन बराबर बीस प्लस पाँच वाई, वाई कितना निकला है माइनस एक बटे तीन, क्या हो जाएगा बीस प्लस माइनस माइनस पाँच एक पाँच बटे तीन, यानी कि पंद्रह बटे तीन और कट जाएगा पाँच बेर में। X का मान क्या निकल गया पाँच और y का मान माइनस वन, ये आंसर हो गया। ठीक, इस प्रकार से आपको प्रतिस्थापन विधि बनाना है। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को दबा के ऑल कर लीजिए।